दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं आलू से बहुत ही हल्की फुल्की और एकदम khasta mathari. इसे बनाना बहुत ही आसान है, साथ ही आप इसे स्टोर कर कर पूरे महीने रख भी सकते हैं। मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी मठरी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से कीजिए। तो सबसे पहले एक ईमान दस्ता ले लेते हैं। इसके अंदर हम डालेंगे पंद्रह से बीस काली मिर्च और काली मिर्च को हम यहाँ पर थोड़ा सा कूट लेंगे। काली मिर्च हमें यहाँ पर दरदरी से चाहिए। मार्केट में जो काली मिर्च का पाउडर आता है वैसे वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से डालेंगे तो इसका टेस्ट अच्छा आएगा, साथ ही मठरी दिखने में भी अच्छी लगेगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे दरदरा बना लिया है और अब हम ले लेंगे एक मिक्सिंग बाउल। इसके अंदर हम डालेंगे तीन कप मैदा। तो इस मठरी को मैं यहाँ पर मैदे से बना रही हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो आधा मैदा और आधा आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं यहाँ पर चार चम्मच बेसन का यूज़ कर रही हूँ। तो बेसन डालने से मठरी का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच नमक। एक चम्मच मैंने अजवाइन लिया है, तो अजवाइन को हाथों से क्रश करते हुए डालें ताकि जो इसका फ्लेवर है मठरी में अच्छे से आ जाए। और इसी के साथ हम डाल देंगे ये दरदरी कुटी हुई काली मिर्च। तो फ्रेंड्स, इसमें बहुत ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं करना है, बहुत ही कम मसालों से ये मठरी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। और अब हम यहाँ पर डाल देंगे चार छोटी चम्मच देसी घी। अगर आप चाहें तो यहाँ पर तेल का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आधा घी और आधा तेल भी यहाँ पर डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मिक्स करने के लिए आप अपने हाथों का ही यूज़ कीजिए और कुछ देर इसे क्रम्बल करते हुए मिक्स कीजिए ताकि जो घी है आटे में अच्छे से लग जाए। और अब हम इसमें डालेंगे आलू। मैंने यहाँ पर दो आलू लिए हैं क्योंकि हम aloo mathari बना रहे हैं। आलूओं को मैंने उबाल के इनका छिलका निकाल लिया है और ठंडा होने के बाद मैंने ग्रेटर से इसे ग्रेट कर लिया है। तो आलू को आप यहाँ पर कद्दूकस करके ही डालें, आलू में कोई भी बड़े पीस नहीं रहना चाहिए। और आलू को भी मैंने आटे में अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे पानी क्योंकि हमें यहाँ पर इसका डो लगाना है। लेकिन पानी एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालें क्योंकि जो हमें इसका डो है थोड़ा टाइट सा ही चाहिए। तो वैसे भी हमने इसमें आलू का यूज़ किया है ना, इसलिए आप पानी आवश्यकता अनुसार ही डालें, एक साथ पानी बिल्कुल भी नहीं डालें। और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें यहाँ पर इसका टाइट सा डो बना के तैयार करना है। तो कुछ ही देर में आप देखेंगे यहाँ पर इसका डो लग के तैयार हो चुका है। तो कुछ देर के लिए हम इसे मसल लेते हैं ताकि अच्छे से चिकना हो जाए। और मसलने के बाद हम इसे कवर कर देंगे और कवर करके हम इसे कुछ देर के लिए साइड में रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। जब तक हम यहाँ पर आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसे कवर कर देते हैं और पाँच से सात मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी ली है, इसके अंदर हम डाल देते हैं तीन चम्मच मैदा।
और जितना मैदा लिया है उतना ही हम यहाँ पर घी डालेंगे। तो मैं यहाँ पर तीन चम्मच ही घी डाल रही हूँ। तो अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और कुछ देर इसे फेंटते हुए मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से मिक्स भी हो जाए और क्रीम के फॉर्म में आ जाए। तो फ्रेंड्स, ये जो घी है जमा हुआ है, अगर फेंटने में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही हो तो थोड़ा सा घी गर्म करके आप इसमें डाल दीजिए, लगभग आधी चम्मच, और फिर इसे फेंटिए। तो ये अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा और एकदम क्रीम के फॉर्म में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है और मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है। तो, तो अब ये मैदे का पेस्ट बनकर भी रेडी हो चुका है। तो इसे अभी हम रख देते हैं साइड में और आटे को चेक कर लेते हैं। तो आटे को हम एक बार फिर से अच्छे से मसल लेंगे ताकि स्मूथ सा हो जाए, क्योंकि हम यहाँ पर मठरी बना रहे हैं ना, तो जितना स्मूथ होगा उतनी हमारी मठरी की परतें अच्छे से खुलेगी। तो अब हम इसमें से लोई बना लेते हैं। जिस तरह से हम रोटी के लिए पेड़ा बना के तैयार करते हैं ना, बस उसी साइज़ के हमें यहाँ पर बना के तैयार करना है। तो मैं एक साथ यहाँ पर पाँच पेड़े बना के तैयार कर लेती हूँ और अब हम इसे बेल लेते हैं। तो हमें इसे रोटी के जैसा ही रखना है। अगर आप चाहें तो बेलने के लिए अगर ये चिपकता है तो थोड़ा सा तेल लगा लीजिए, या फिर आप चाहें तो सूखे आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस समय इसे बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखें, केवल रोटी के साइज़ का ही इसे बनाइए। तो यहाँ पर देखिए पांच रोटी मैंने बना के तैयार कर ली है। तो अब हमने जो मैदे और घी वाला पेस्ट लिया था ना, वो इसके ऊपर लगाएंगे। तो पहले एक एक हम यहाँ पर रोटी ले लेते हैं और इसके ऊपर मैदे और घी वाला पेस्ट लगा देते हैं। आप चाहे तो ब्रश से लगाइए या फिर अपने हाथों से भी इसे लगा सकते हैं। तो मैं हाथों से ही लगा देती हूँ क्योंकि ब्रश से ही अच्छे से नहीं लगेगा, क्योंकि ठंड का मौसम है ना, ये थोड़ा सा जम जाता है। अब इसके ऊपर हम दूसरी रोटी रखेंगे और दूसरी रोटी के ऊपर भी इसी तरह से हमें यहाँ पर ये पेस्ट को लगाना है। तो अब ये जो तीसरी रोटी है ये भी इसके ऊपर रख देते हैं और इसके ऊपर भी हम इसी तरह से मैदे और घी वाला पेस्ट लगाएंगे। और इसके ऊपर हम रख देते हैं हमारी ये चौथी रोटी और इसके ऊपर भी हमें यही काम करना है, यानी मैदे और घी वाला पेस्ट लगाना है। और इसके ऊपर हम हमारी ये लास्ट वाली रोटी रखेंगे, यानी पांचवी रोटी। तो मैं यहाँ पर पांच परत वाली रोटी बना रही हूँ, आप चाहें तो इसी तरह से तीन या चार परतें वाली भी बना सकते हैं। और अब हम इसे बेल लेते हैं, यानी इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। तो ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये जो रोटी है थोड़ी पतली हो जाए और जब हम इसे फ्राई करें ना तो इनकी जो परतें हैं ना एकदम पतली पतली सी निकले, तभी तो मठरी जो है क्रिस्पी और खस्ता लगेगी। तो जितना बड़ा आपसे हो सके उतना बड़ा आप इसे कर लीजिए। तो इसके ऊपर भी मैं यहाँ पर ये घी और मैदे वाला पेस्ट लगा देती हूँ। तो सभी तरफ मैंने यहाँ पर देखिए मैदे और घी वाला पेस्ट लगा दिया है और अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो वीडियो में आप देख सकते हैं मैं इसे किस तरह से फोल्ड कर रही हूँ। बिल्कुल हमें इसे टाइट हाथों से फोल्ड करना है और थोड़ा सा इसे खींचते हुए फोल्ड कीजिए ताकि ये और थोड़ा सा पतला हो जाए। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने में थोड़ा सा समय ज़रूर लगता है, लेकिन जो मार्केट में खारी मिलती है ना, बस वैसा ही इसका टेस्ट आने वाला है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छे से फोल्ड कर लिया है और कुछ देर हम इसे इसी तरह से और रोल कर देते हैं ताकि ये आपस में थोड़ा सा चिपक जाए।
तो ये देखिए, अब बारी है इसे कट करने की। तो मैं यहाँ पर इसके जो पीस है आधा इंच के आसपास रख रही हूँ। आप बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं रखें क्योंकि ये थोड़ा मोटा होता है ना, अगर आप बहुत ज़्यादा बड़े रखेंगे तो इसकी जो पूड़ी है ना बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी निकलेगी। अब एक एक रोल को लेते हुए हाथों से इस तरह से थोड़ा सा गोलाई में इसे कर देते हैं और हथेलियों की सहायता से हम इसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे। तो जिस तरफ से इसकी परतें दिख रही है बस उसी तरह से हमें यहाँ पर इसे प्रेस करना है, तभी जो ये मठरी है ना इसमें परतें बहुत ही अच्छी दिखेगी। तो इसे थोड़ा सा गोल कर लेते हैं और हथेलियों की सहायता से इसे प्रेस कर देंगे। ये देखिए, तो बस इसी तरह से हमें यहाँ पर सभी बना के तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेथी मठरी की रेसिपी देखना चाहते हैं तो उसकी वीडियो भी मैंने कल ही अपलोड की है, आप मेरे चैनल पे जाके उसे ज़रूर से देखिए और उसे ट्राई भी कीजिए। तो अब हम यहाँ पर एक एक मठरी ले लेते हैं और इसे थोड़ा सा बेल लेंगे ताकि थोड़ी सी बड़ी भी हो जाए और थोड़ी सी पतली भी हो जाए। तो बहुत ज़्यादा प्रेशर दे के नहीं बेले, हल्के हाथों से इसे बेले और थोड़ा सा ही इसे बड़ा कीजिए। तो सभी मठरियों को मैं यहाँ पर इसी तरह से बेल के तैयार कर लूँगी। तो गैस चालू करके गैस पे मैंने तेल को भी गर्म कर लिया है। तेल हमें यहाँ पर मीडियम सा ही गर्म चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे इन्हें फ्राई नहीं करना है। अब एक एक मठरी उठाते हुए हम तेल में डाल देते हैं। तो बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं डालें, नहीं तो ये अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएगी। और लो फ्लेम पे ही हमें इन्हें फ्राई करना है। एक तरफ से जैसे ही थोड़ी सी फ्राई होती है हम इनकी साइड चेंज कर देंगे और दोनों तरफ से अलट पलट करते हुए हम इन्हें अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। तो जैसे जैसे ये फ्राई होती जाएगी इनकी परतें अपने आप ही खुलने लगेगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर सा कलर आ चुका है। लो फ्लेम पे मैंने इन्हें फ्राई किया है और जब ये पूरी तरह से फ्राई हो जाएगी तो एकदम हल्की होके ऊपर तेल में तैरने लगेगी। तो आप समझिए हमारी मठरी यहाँ पर बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही हल्की हो चुकी है। तो अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेते हैं और जो बाकी बची हुई मठरी है वो भी हम यहाँ पर इसी तरह से बना के तैयार कर लेंगे। तो गर्मा गर्म चाय के साथ खाइए या फिर चलते फिरते कभी भी हल्की फुल्की भूख में इसे खा लीजिए। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही करारी, बहुत ही टेस्टी मठरी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। और आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताइए और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को शेयर ज़रूर से कीजिए।